हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का जीगट रहे यूट्यूब चैनल में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम 2021 से आप तक यानि की 2022 तक देशों के नए प्रदान मंत्री और राष्टपती देखेंगे जो कि आपके सभी आने वाले एक्जाम के लिए महत पूल है तो इसलिए आप वीडियो के पुरेंट तक देखते रहे हैं तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं तो देखे सबसे पहले हम 2022 में बने देशों के नए राष्टपती और प्रदान मंत्री देखेंगे इसके बाद हम 2021 के देखेंगे 2021 में कौन बने थें तो यहाँ पर पहला कोस्टन है कैटलीन नोबाक किस देश की पहली महिला राष्टपती बनी है तो देखें कैटलीन नोबाक ये अंगरी की राजधानी है बुढ़ा पेश्ट और मुद्रा है हंगेरियन फोरिंट इसके बाद कॉस्टर नमबर दो है सियो मारा कास्त्रो किस देश की पहली महिला राष्टपती बनी है तो इसका अंसरा उप्सन ए हो जाएगा होंडू रास देश की देखे होंडू रास ये म तेगू, सिगालपा और इसके मुद्रा है लैंपीरा इसके बाद कॉस्टर नमबर तीन है चिली देश के सबसे यूबर राष्टपती कौन है बने है तो देखे चिली देश के सबसे यूबर राष्टपती बने है जिनका नाम है ग्रेवियल बोरिक तो इसका अंसरा उप्स भी हो जाएगा याद रखना है ग्रियाबियल बोरिक 36 साल की उमर में चिली देश के सबसे यूबर राश्टपती बने है देखे चिली देश की राजधानी है सैंटियागो और मुद्रह चिली पैसो इसके बार नेश्ट कोस्टन है तो देखे अभी हाली में 2022 में माल्टा देश के दूसरी बार प्रदान मंतरी बने थे जिनका नाम है रोबर्ट अबेला तो इसका अंसर ओप्सन C हो जाएगा और देखे माल्टा के बरतबान में राश्टपती है जोर्ज बेला और माल्टा की राजधानी है बालेटा और मुद्रा है यूरो तो याद रखना है कि माल्टा के प्रदान मंत्री कौन बने है रोबर्ट अबेला वो राष्ट पती है जोर्ज बेला इसके बाद कोसर नमबर पाँच है मार्च 2022 में यून सोक यूल किस देश के नई राष्ट पती बने तो इसका राइट आंसर उप्सन डी हो जाएगा दच्छन कोरिया के तो देखें मार्च 2022 में दच्छन कोरिया के नई राष्ट पती बने है जिनका नाम है यून सोक यूल याद रखना है और देखे दच्छन कोरिया के बरतमार में प्रदार मंत्री है चूंग, सै, क्योन और इसके राजधानी है सियोल और मुद्रा है दच्छन कोरियाई बोन याद रखना है इसके बार नेश्ट कोस साने पाकिस्तान के नए प्रदार मंत्री कोने बनेंगे तो इसका answer option भी हो जाएगा सहबाज सरीव तो देखे आपसे भी जानते हैं पाकिस्तान के जो प्रधार मंतरे थे इमरान खान तो इमरान खान की बहाँ पर सरकार गिर गई है यानि कि इमरान खान को एब इसबास प्रस्ताप के जरिये सब्ता से हटा दिया गया है तो जब दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नावाज यानि कि पी एल, पी एम एलन तो इस पार्टी दल के जो नेता है यानि कि जो सांसद है सहबाज सरीव तो सहबाज सरीव को प्रदाहन मंतरी पद का उमीदवार घोसिते किया गया है तो पाकिस्तान के नए प्रदाहन मंतरी बन सकते हैं सहबाज सरीव देखें सहबाज सरीव ये पूर्वे प्रदाहन मंतरी नावाज सरीव के छोटे बही है और देखे बात करें पाकिस्तान के बरतवाने में राष्ट पतिकोन है तो आरिफ हल्वी है और पाकिस्तान के राजधानी है इसलामबाद और मुद्रा है पाकिस्तानी रूपिया तो याद रखना है Question No.7 है जनबरी 2022 में एंटोनियो कोश्टा किस देश के फिर से प्रदान मंतरी बने तो इसका Right Answer Option C हो जाएगा पूर्तगाल के तो दिखे पूर्तगाल के एक बार फिर से दोवारा से प्रदान मंतरी बने है जिनका नाम है एंटोनियो कोश्टा दिखे एंटोनियो कोश्टा ये 2015 में पहली बार प्रदान मंतरी बने थे और आब एक बार फिर से ये पूर्तगाल के प्रदान मंतरी बन गए है देखे बात करें पुर्टगाल के बरतमान राष्टपती कोन है तो मारसेले रेवेलेडी सोसा है और पुर्टगाल की राजधानी लिस्बन है और मुद्रा है यूरो याद रखना है इसके बाद नेश्ट कोस्टन है इटली के फिर से दूसरे कारेकाल के लिए राष्टपती कोन है बने तो इसका राइट आंसर उपसंडी हो जाएगा सर्जीयो मत्ता रेला तो देखे सर्जीयो मत्ता रेला ये अभी हाली में 2022 में इटली के दोवारा से राष्टपती बन गई है याद रखना है देखे इटली के बर्तमान प्रदान मंत्री मारियो ज्रागी है और इटली की राजदानी है रोम और मुद्रा है यूरो इसके बाद अगला कॉस्सन है बारवर डोस देश की लगातार दूसरी बार प्रदान मंत्री कौन बनी है तो देखे मैं हित्पुन प्रस तो इसका अंसर ओप्सन है हो जाएगा मिया मोटली तो देखें मिया मोटली यह महिला है यहाँ दोनों ओप्सन में मिया मोटली है तो मिया मोटली यह बारवर डोस देश की लगातार दूसरी बार प्रदान मंतरी बनी है देखें बात करें कि ये जो देश है Barbados तो इसकी बरतमान राष्ट पती कोन है तो ड्रेम, सेंडरा, मे सन है और ये Barbados देश की पहली महिला राष्ट पती बनी थी तो याद रखना है और दीखे इस देश की राजधानियां बिरीज टाउन और मुद्रा है Barbados डोलर इसके बाद अगला कॉस्सा ने नीदर लेंड के लगातार चोथी बार प्रधानमंत्री कोन बने है तो दीखे महत्कुन प्रस ने तो इस कांसर ओप्सन ए हो जाएगा मार्क रूटे तो देखे मार्क रूटे नीदर लेंड देश के लागातार चोथी बार प्रिदान मंत्री बने है ये 2010 से नीदर लेंड के प्रिदान मंत्री है याद रखना है और देखे नीदर लेंड की राजधानी है के नई राष्टपती बने है सरदार बर्दी मुहा मेदोग तो इस cancer option C हो जाएगा देखे सरदार बर्दी मुहा मेदोग जो है इन्होंने अपने पिता यानि के पूर्व राष्टपती गुर्ग बांगुली बर्दी मुहा देव का इस्थान लिया है और देखे तुर्क मेर इस्थान के राष्धानी असगाबात है और मुद्रा है तुर्क मेर नया मानात याद रखना है इसके बाद आगे बाद करें अब देखे बात करें 2021 की यानि कि 2021 में जिन जिन देशों के नई राष्ट पते वार प्रदान मंतरी बने थे तो उन्हें देख लेते हैं तो कोस्सा नमर बार है स्वीडन की पहली महिला प्रदान मंतरी कोन है बनी तो देखे 2021 में स्वीडन देश की पहली महिला प्रदान मंतरी बनी थी जिनका नाम है मैग डेलेना एंडर्सन तो इसका अंसरा उप्सन ए हो जाएगा तो और देखे स्वीडन की राजधानी है इसकोर्ट होम और मुद्रा है स्वीडिस क्रोना इसके बाद अगला कॉस्टन है ट्यू नीसिया देश की पहली महिला प्रदान मंत्री कोन बनी तो देखे ट्यू नीसिया की पहली महिला प्रदान मंत्री बनी है जिनका नाम है नाजला बुदेन रम धाने तो इसका अंसरा उप्सन डी हो जाएगा याद रखना है कि नाजला बुदेन रमदान 21 देश की पहली मेंचला प्रदान मंत्री बनी थी तो ट्यू नीशिया की और देखे इस देश की राष्टपती को है बर्तमान में तो केस सईद है वो राजधानी टूनिस है और मुद्रा है दिनार इसके बार नेक्ट कोस्टन है अफगानिस्तान के नए प्रदान मंत्री कोन है तो देखे आपसे भी जानते हैं 2021 में अफगानिस्तान में तक्ता प्लाट हुआ था यहाँ पर तालिवान की नई सरकार वनी थी तो अफगानिस्तान के नए प्रदान मंत्री वनी थी जिनका नाम है मुल्ला महुम्मद हसन अंखुद तो इसकांसर ओप्सन भी हो जाएगा और देखे जो अफगानिस्तान देश है इसका नया नाम क्या रखा गया है तो इसलामिक अमिरात ओफ अफगानिस्तान याद रखना है कोस्टर नमर 15 है नेपाल देश के नए प्रधान मंत्री को ने बने तो देखे दो हजार रिकिस में नेपाल के नए प्रधान मंत्री बने थे जिनका नाम है सेर बहादुर देवबा तो इसकांसर ओप्सन यह हो जाएगा और देखे नेपाल के बरतमान में राष्टपती है बिधा देवी बंडारी और आप से भी जानते नेपाल की राजधानी काठमांडू है और मुद्रा है नेपाली रूपिया इसके बाद कोस्टन नमबर 16 है एस्टोनिया के नई अच्टोन गोवने बने तो दीखें 2020 में एस्टोनिया देश के नए राष्ट पती बने थे अलार कारिस तो विश्का अंसर ओपसन सी हो जाएगा और 2021 में ही एस्टोनिया की पहली महिला प्रदान मंतरी बनी थी जिनका नाम है काजा कलास तो दोनों नाम याद रखने हैं एस्टोनिया के राष्ट पती बनी थे अलार कारिस और एस्टोनिया की पहली महिला प्रदान मंतरी बनी थी काजा कलास दिखे इस्टोनिया की राजधानी है तारलेन और मुद्रा है यूरो इसके बाद नेश्ट कोस्टन है 2021 में जपान की नए प्रधान मंत्री कोन बने है तो दिखे 2021 में जपान की नए प्रधान मंत्री बने थे जिनका नाम है फूमियो कि सीधा तो इस कांसर उप्सन सी हो जाएगा और दिखे आपसे भी जानते है जपान की राजधानी टोक्यो है और मुद्रा है जपानी येन कोस्टन नमर अठार है 2021 में किसने मलेशिया की नए प्रधान मंत्री का रूप में पदवार ग्रहन किया तो देखे 2021 में मलेशिया की नए प्रधान मंत्री बने थे इसमाइल, साबरी, याकूब तो इस कांसर उप्सन डी हो जाएगा इसमाइल, साबरी, याकूब किस देश के प्रधान मंत्री हैं मलेशिया के मेहत्पून है और देखे मलेशिया की राजधानी है कुवालाल लॉमपुर और मुद्रा है मलेशियाई रिंगित इसके बार नेश्ट कोस्टन है एरियल हेंडरी ने किस देश के नए प्रधान मंत्री के रूप में पदभार ग्रेंड किया तो इसका अंसर ओप्सन सी हो जाएगा हेती के तो देखे 2021 में हेती देश के नए प्रधान मंत्री बने थे एरियल हेंडरी याद रखना है देखे हेती देश की राजधानी क्या है तो हेती की राजधानी है पोल्टो प्रिंस और मुद्रा है हेतियन गोर्दे इसके बाद अगला कोस्सन है 2021 में पेडरो कैस्टिलो किस देश के नई राष्टपती निर्वाचित हुए तो इसका अंसर ओप्सन भी हो जाएगा पेरू के तो देखे 2021 में पेरू देश के नई राष्टपती बने थे जिनका नाम है पेडरो कैस्टिलो याद रखना है देखे पेरू की राष्धानी है लीमा और मुद्रा है सोल इसके बाद कोस्सन नमर 21 है इथोपिया देश के नई प्रधान मंतरी को ने बने तो देखे 2021 में इथोपिया देश के नई प्रधान मंतरी बने थे अभी एहमद तो इसका answer option B हो जाएगा और देखे बरतमान में इथोपिया के राष्टपती है साहले बर्क जोडे और इथोपिया की राजदानी अधी सभाबव है और मुद्रा है बिर इसके बाद अगला question है अलजीरिया देश के नई प्रधान मंत्री को ने बने तो इसका right answer option D हो जाएगा आयमन बेन अबदेर रहमान तो देखे 2021 में अलजीरिया के नई प्रधान मंत्री बने थे आयमन बेन अबदेर रहमान और देखे इस देश के राष्टपती को ने बरतमान में तो अबदेल मद्जिद तेवाने है और देखे इस देश की राष्टपती को ने बने तो देखे आपसे भी जानते है अमरिका के नई राष्टपती को ने बने थे 2021 में जो बाइडेन तो इसका answer option C हो जाएगा और देखे कि अमरिका की नई उप्राष्टपती को ने थे तो कमला हैरिस बनी थी देखे कमला हैरिस का नाम भी महत्पूर है क्योंकि ये भारति मूल की है और ये अमरिका की पहली महिल उप्राष्टपती बनी है तो याद रखना है कि अमरिका की राष्टपती जो बाइडेन है और उप्राष्टपती है कमला हैरिस देखे अमरीका के राजधानी है बासिंग्टन डीसी और मुद्रा है अमरीकी डोलर इसके बाद कोस्ट नमबर 24 है इजराइल के नई प्रधानमंत्री कौन है बने तो इसका राइट आंसर ओप्सन सी हो जाएगा नेफटाली बेनेट देखे नेफटाली बेनेट 2021 में इसराइल के नई प्रधानमंत्री बने थे और देखे बरतमान में इसराइल के राष्टपती है इसाग हर जोग देखे इसराइल के राजधानी यहरू सलम है और मुद्रा है इसराइली नई से केल तो दोस्तो ये थे 2021 और 2022 में बने देशों के नए राष्टपति और प्रधानमंत्री अब चलिए आज का कोसन देख लेते हैं जिसका अंसर आपको नीचे कमेंड वोक्स में बताना है तो आज का प्रस ने भारत की UPI प्रणाली को अपनाने वाला पहला देश कौन सा बन गया है तो दोस्तो इसका अंसर आपको नीचे कमेंड वोक्स में बताना है कि भारत की जो UPI प्रणाली है तो इसे अपनाने वाला पहला देश कौन सा बना है देखे ये कोशन मैंने इससे पहले के वीडियो में करवा दिया था आप चाहे तो इससे पहले का वीडियो देख सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया और आपको वीडियो अच्छा लगाओ आपके लिए helpful हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना साथ ही चैनल को भी सस्क्राइब कर लेना तो चलिए मिलते नेक्स्ट वीडियो में जै हिंद जै वारत